हाई अब्रीवन वेलकम बैक ट्वी चैनल यूसफुल टिप्स और ट्रिक्स फॉर होम और आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूँ बहुती बहतरीन से क्लेनिंग टिप्स जो आपके कुछ मुछकिल कामों को आसान कर देंगे जैसे कि अगर किचन में खाना बनाते वाद गल्ती से कोई बरतन अगर जल जाए तो इस जले हुए बरतनों को घंटों तक हमें साफ करना पड़ता है तब जाकर ये साफ होता है अब हम जो ट्रिक देखने वाले है इससे जस्ट कुछी मिंटों में और बिना मेहनत हम जले हुए बरतनों को साफ कर सकते है तो मेरे पास है ये कुकर जो बहुत ही पुरी तरीके से जला हुआ है तो इसी कुकर को आज हम साफ करके देखेंगे तो इसके लिए सबसे पहले हम जलाएंगे गैस और इस गैस पे रखेंगे ये जला हुआ कुकर और सबसे पहले हम इसमें डालेंगे पानी जहां तक ये कुकर जला हुआ है उस निशान तक हम इसमें पानी भर देंगे पानी में एक अच्छी तरीके से उबाल आने देंगे पानी में एक अच्छी तरीके से उबाल आने के बाद सबसे पहले हम इसमें डालेंगे डिटर्जन पाउडर राउन एक टेबल स्पून डिटर्जन पाउडर हम इसमें डालेंगे इसे के साथ साथ हम डालेंगे एक पूरे नीमू का जूस और इस नीमू का चिलका भी इन सभी चीजों को एड करने के बाद अब इस पानी को हम कुछ मिन्टों के लिए अच्छी तरके से उबाल लेंगे तो आप देख सकते हैं 5 मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम पर मैंने इस पानी को उबाल दिया है अब हम गैस को करेंगे बन और इस पानी को थोड़ा सा थंड़ा होने के लिए रख देंगे कुछ देर बाद इसमें जो भी पानी था इसे मैंने फेक दिया है अब इस कुकर के अंदर फिर भी जले के निशान है तो इसे साफ करने के लिए किसी स्क्रबर से और बरतन के इस लिक्विट से हम इसे अच्छी तरीके से साफ करेंगे तो आपको इसे साफ करने के लिए बिल्कुल जादा मेहनत लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी simply आप इसे रब करते जाएंगे तो ये जो भी stain है साफ होते जाएंगे क्योंकि हमने इसमें पानी उबाला था तो ये जो भी hard stain थे ये loose हो गए है बहुती आसानी से और बिना रगडे ये जो भी stain है साफ होते जाएंगे सबसे last में आप इसे आप अच्छी तरीके से पानी से साफ करें तो आप देखेंगे कितना बुरी तरीके से ये कुकर जल गया था बिल्कुल नए जैसा आप ये चमकने लगा है हमारे एक सबस्क्राइबर ने पूछा था कि कपड़ों पर अगर चाय गिर जाए तो चाय की ये दाग आसानी से कैसे हटाए तो चलिए इसका भी solution आज मैं आपके लिए लाई हूँ तो यहाँ पर मैंने एक सफेद नैपकिन ले लिया है इस पर हम डालेंगे थोड़ा सा चाय इस चाय को गिराने के बाद इस डाग को मैं कम से कम 4-5 गंटे के लिए अच्छी तरीके से सूखने दूगी और सूखने के बाद ही इस डाग को कैसे निकालेंगे ये आज हम आगे देखेंगे तो 4-5 गंटे के लिए चाय गिरे हुए इस नैपकिन को मैंने अच्छी तरीके से सूखने दिया 5 गंटे के बाद आप देख सकते हैं चाय का ये डाग काफी हाड हो गया है तो इसे साफ करने के लिए सबसे पहले हम लेंगे नॉर्मल पानी और पानी से इस डाग को साफ करेंगे अब इस चाय के डाग को मिटाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है बाद सोप जिहाँ नहाने का जो साबन होता है वही साबुन हमें चाहिए यहाँ पर आप जो ज़्यादा oily base या फिर glycerin का जो soap होता है वो नहीं लेना है आपको बिल्कुल normal soap आप लेख सकते है तो यहाँ पर जो pink lux soap होता है वो मैंने ले लिया है आपके पास अगर live boy वगर ऐसा कोई normal soap हो तो आप उसे भी ले सकते हो तो simply एक से दो बार इस साबुन को लगाने के बाद इस napkin को मैंने अच्छी तरीके से clean कर दिया है तो आप देख सकते हो बीना महन ज़स्ट कुछी मिंटों में इस napkin के उपर जो भी चाय के डाग है पूरी तरीके से निकल गए है सिर्फ एक बाद soap की help से तो ये जो भी चाय के डाग है आसानी से निकल जाएंगे तो last में साफ पानी से मैंने इस अच्छी तरीके से धू लिया है और napkin को सुखा भी ले लिया है तो final result आप इसका देख सकते हो कि इस napkin के उपर जो भी चाय के डाग है आसानी से निकल गए है हमारी next tip है इस shirt के color को साफ करने को लेकर shirt अगर कही पे ज़्यादा खराब होता हो तो वो सिर्फ color पे ही खराब होता है और इस color को साफ करने के लिए कई बार हम brush लगाते हैं तो बार-बार brush के इस्तमाल से color हमारी damage तो हो जाती है लेकिन फिर भी ये color साफ नहीं होती तो इसके लिए best option है कि आप इस color को साफ करने के लिए इस्तमाल करें घर में पड़ा कोई भी white color का shampoo color को सबसे पहले थलका सा गीला कर ले और इस color पर आप इस white shampoo को लगा कर पाच मिनिट के लिए ऐसा ही रगते पाच मिनिट के बाद किसी soft pristle वाले brush से इस color को आप साफ करें तो आप देखेंगे जस्ट एक ही रगड में ये color साफ होती जाएगी और अब सबसे last में साफ पानी से आप इसे धू ले और अच्छी तरकी से सुखा ले आप देखेंगे सिर्फ इस एक shampoo की help से हमने इस color को साफ कर दिया है वो भी बिना इस color को damage किये तो आपको अब इसे घंटो रगडने की जरुवत नहीं पड़ेगी शैंपू के help से आप बहुती आसानी से इस color को साफ कर सकते हो हमारी next tip है इस coffee oily और चिपचिपे दियो को साफ करने को लेकर बिना जंजट बिना महनत इस दियो को हम साफ कर सकते हैं इस एक आसान ट्रिक से इसके लिए सबसे पहले gas पर रखे कोई बरतन और इसमें पानी आड़ करें ये सबी दिये dip हो जा इतना पानी हमें इसमें आड़ करना है पानी में एक अच्छी तरीके से उबाल आने दे और सबसे पहले हम इसमें आड़ करेंगे आधा निम्बू का रस और इसका छिलका इ और एक बड़ा चमच हम डालेंगे बेकिंग सोडा याने की खाने का सोडा इन सभी चीजों को अच्छी तरीके से मिलाए पानी में एक अच्छा उबाल आते ही जितने भी दिये है इसके जो भी पार्ट्स अगर सेपरेट होते हो तो इससे सबसे पहले सेपरेट करें और एक करके इसे हम बाहर निकालेंगे तो आप देखेंगे इसके उपर जो भी काला चिपचिपा पन था वो निकल गया है अब नॉर्मल किसी लिक्विड से आप इसे साफ करें साफ पानी से दोले और सुखा ले आप देखेंगे बहुत ही बड़िया तरीके से बीना जिंजट बी दिये साफ हो गए है बातरूम के टैप्स हो या फिर शौवर या हो किचन का सिंक या फिर किचन का टैप ऐसे कई सारे शौवर्स या फिर टैप किचन सिंक को हमेशा पानी के कॉंटेक्ट में आने से इसके उपर सफेद दाग तायर हो जाते हैं और इसे के कारण ये टैप्स या फिर किचन सिंक काफी पुराना लगने लगता है इसे साफ करने के लिए मैंने कई होममेड सोलूशन भी आपके साथ शेयर किये है लेकिन इसे साफ करने का एक इंस्टेंट तरीका आज हम देखेंगे इसके लिए मैं यूज़ करती हूँ जौफ प्रैंट का ये बहुती बढ़िया सा लिक्वीड जो मुझे परसनली बहुती अच्छा लगता है ये बिल्कुल भी स्पॉंसर्ड वीडियो नहीं है परसनली इस लिक्वीड को मैं कई बार यूज़ कर चुकी हूँ जिसका रिजल्ट मुझे परसनली बहुती अच्छा लगता है तो सिंपली इस ल तो आप देखेंगे बहुत ही बड़िया ये cleaner सभी tap, sink और shower को चमकाने लगता है, बिल्कुल नए जैसे हमारे taps दिखने लगते हैं, तो इस बहुत ही amazing से liquid की purchase link मैंने इसी वीडियो के description box में दे दी है, आप इसे एक बार ज़रू चेक करके देखें kitchen में अगर सबसे ज़्यादा oily, chip-chipy खराब होने वाली कोई चीज है, तो वो है हमारे kitchen के chimney filters, जो अगर एक बार खराब हो गए तो इसे साफ करना हमें बहुत ही मुश्किल काम लगता है, time consuming वाला काम लगता है, तो आपकी इस मुश्किल काम को भी आज हम बहुत ही आसान करने वाले है, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर मेरे जो भी chimney filters है, काफी oily, chip-chipy हो गए है, बहुत ही खराब हो गए है, इस वीडियो के लिए मैंने कई दिनों से इसे साफ नहीं किया था, तो इसी chimney filters को आज हम साफ करके देखेंगे, सबसे पहले ये दोनों ही filters, अच्छी तर ट्रे हमें लेना है, तो मेरे पास ये ट्रे है, जो specially इन filters को साफ करने के लिए ही मैंने घर में रखा है, तो सबसे पहले इस ट्रे में हम इन दोनों filters को रखेंगे, और अब इन filters को साफ करने के लिए हमें चाहिए drain cleaner powder, ये वही drain cleaner powder है, जो sink वगरा ब्लॉक होने के बाद, इस ब्लॉकेज को निकालने के लिए हम इस powder का इस्तमाल करते हैं, ये काफी सस्ते दाम में किसी भी grocery shop में आपको आसानी में मिल जाती है, अगर आपको ना मिले तो इसकी online purchase link भी मैंने इसी वीडियो के description box में दे दी है, तो सबसे पहले इस filters के उपर इस drain powder को हम डाल देंगे, त काफी चिपचिपे हो गए है, तो इसके लिए मैंने आपर दो पैकेट का इस्तमाल किया है, अगर आपके filters इतने खराब नहीं है, तो एक पैकेट में भी ये साफ होते जाएंगे, इस powder को add करने के बाद सबसे पहले इसके उपर हमें add करना है गरम पानी, अच्छी तरीके से उबला हुआ गरम पानी हम इसमें डालेंगे, गरम पानी डालते ही आप देखेंगे कि इस powder और पानी का बहुत ही बढ़िया reaction इस पाने में आपको दिखाई देगा, पाच मिनिट के बाद अब इन filters को हम पलट देंगे ताकि दूसरी तरफ से भी ये अच्छी तरीके से clean हो बचा हुआ है, इसे साफ करने के लिए, नॉर्मल किसी scrub और liquid dish wash की help से हम इसे साफ करेंगे और फिर साफ पानी से धूलेंगे, तो देखा अपने इस एक आसान ट्रिक से कितने बहतरीन तरीके से हमने इस kitchen के chimney filters को साफ कर दिया है, बिलकुल नए जैसे ये filters लग रहे हैं, So friends, I hope कि आज के ये सभी cleaning tips and hacks आपके लिए भी ज़रूर useful रहे होंगे, तो इसमें से कौन सी cleaning tip आपके लिए नई और useful रही हमें comment करकर ज़रूर बताए, आज का ये वीडियो और मेरी ये महनत अगर आप तक पहुची हो, तो वीडियो को एक लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेर जरूर कीजिए, और अगर अब तक आपने इस channel को subscribe नहीं किया है, तो अभी जाकर subscribe कीजिए, subscribe बटन के आगे एक notification bell है, उसे भी press करना ना भूलिए